इल्स्ट्रेशन नंबर 9, जिसके अंदर क्या दिया है? कि मिनिमम गैरेंटी जो अर्निंग है प्रॉफिट उसके अंदर से क्या बोला है? गैरेंटेट बाइब पार्टनर टुदी फर्म, एक पार्टनर ने फर्म को गैरेंटी दिये कि हाँ इतना तो प्रॉफिट आपको होगा, ये सेम साइट पे फर्म ने भी किसे गैरेंटी दिये पार्टनर को कि मिनिमम प्रॉफिट आपको इतना तो हम प्रॉइड करेंगे, देट मेंज वाइसे वर्सा है, दुनों एक पुस्रे को कुछ पर्टिकुलर अमाउंट की अर्नेंग का गैरंटी दीर हुई, अना, चली, कौश्चन देख लेखे थे, यहां परहादे तो C परसन है, यह ना जिनके शेयर के क्या बहुत है गैरेंटी दी थी कितना less than 3 lakh तो नहीं होगा बराबर minimum को 3 lakh तो मिलेगा ही then B gives a guarantee to the effect that the gross fee earned by him for the firm shall not be less than the average gross fee earned by him during the preceding 5 years when he was carrying on the professional alone तो यहाँ पर B नाम का जो परसन है यहाँ बी नाम का जो परसन है यह क्या करका है यह firm को guarantee दे रहा है कि मेरे पिछले 5 साल के career में जितना आजनी average profit आया उतना ही almost firm को भी उतना तो मिलेगा ही clear इतना तो मिलेगा ही the average of which work out at 5005 lakh कितना है average 5 lakh है अब उन पर जान देना सिर्फ then the profit for the first year कौंसा है the profit for the first year year ended 31st March 2011 अमेशा यहाँ पर को अपना year देखो कौंसा year पर end हो रहा है then of the partnership are 15 lakh कितने का हुआ है 15 lakh रुपेश का profit है total the gross fee earned by B for the firm for the firm are 3 lakh 20,000 कितना है 3 lakh 20,000 यह क्या रुपेश की रुपेश करी है किसने बी ने बराबर चली now you are required to show the profit and loss appropriation account after giving the effect of the above क्या प्रिपेर करना है profit and loss appropriation account clear कुछ इस तरीके से heading डाल दिया गरो कि कौंसी कौंसी चीज़े main है आपके लिए ठीक है डारेक दिख जाएगा चलो appropriation बनाना है format बना लोगे clear कुछ इस तरीके से ही मारा format बनता है profit and loss appropriation account year and कौंसे तरीके पर एंडि उसकी देट debit credit particular amount particular and amount डूपी की साइन अलना कोई भी नहीं भूलेगा यहाँ पे clear है चलो now फॉस्ट है बतारहे है कि सबसे पहला आप किस चीज़ के entry करेंगे जहाँ पर आपको फर्म के रिकार्डिंग आपको प्रॉफिट हुआ है या लॉस पहले उसके entry रहेगी यही लाइन में बताएगा है कि प्रॉफिट आपको कितना है फिफ्टिन लैक रॉपीज फिफ्टिन लैक रॉपीज का प्रॉफिट है डैट मेंस किदर से डाइगा प्रॉफिट से उसकी इफेक्ट आएगी बाइप्रॉफिट लॉस अकाउंट नेट प्रॉफिट इस फिफ्टिन लैक रॉपीज इसकी इफेक्ट ना नेक्स्ट आजाव अभी बरहत इतनी इफेक्ट आएगी जब अधार्न चलिएक्टी से इनकों लुद ट्रांस्फर करना है बाकिष्ट्रीट करेंगे तो किस तरफिक से उसकी इफेक्ट आहीं वर्किंग देख रहे नहीं है आपकर वर्किंग दी हुए, इसी वर्किंग को ध्यान से लेखना, समझ में आगा तभी आगे करपा हो वर्किंग नोट, इसी तरह का सिम टाइटल देगे आप ना, फॉस्ट वन, प्रॉफिट फॉस्ट एर अफ पार्टनर्शिप कितना था, 15,00,000 रुपिज था, mainly, कितना था यापर, 15,00,000 रुपिज, हाला, देखना, देखना था, इसी तरह कितना था, कि भाई, आपको 5,00,000,000 रुपिज तो आवरेज मिलेगा ही, ठीक है, कितना, 5,00,000,000, लेकिन एक्च्वेल यी, बी को मिला कितना है, 3,20,000, clear, that means, difference amount कितनी आ रही है, कितनी आ रही है, 1,80,000, है न, difference amount कितनी है, 1,80,000 रुपिज, बराबर, यह आएगी इसके अंदर, project net profit for the firm, इसका क्या करेंगे, addition, add हो जाए गही है, दिया हो आपको यहापर, addition, clear, कितना हो जाए, 16,80,000, यह क्या है, actual profit है, जब इस है, net profit है, आप लोग का, बराबर, जब भी net profit मिल जाएगा, then, उसके बार, next step क्या होगी हमारी, उस profit को, as per their profit and loss ratio, profit and loss का जो ratio है, उसमें आप distribute कर रहेगे, जो आपको profit and loss का ratio दिया होगा, क्या था आँको, 3 is to 2 is to, 1 का दिया था, कितना दिया था, 3 is to 2 is to, 1 का क्या दिया था, ratio, clear, तो उसी ratio का distribute करो, A share, B share and C share, total profit, into 3 by 6, 6 कहां से आया, ratio का total, 3 plus 2 plus 1, equal to 6, clear, ठीक है, इस तरीके साब कट दे जा, B का share, then C का share, आपको amount यहां परावे ही है, बारा, हर एक के share की amount आपको मिल रही है, clear, जिसको A को कितना मिल रहा है, 8 like 40,000, B को कितना मिल रहा है, 5 like 60,000 and next, और साथ में, C को कितना मिल रहा है, 2 like 80,000, clear, अब एक बार वाक्ति से अपना question देख लेंगे हूं, कि क्या मताय जा रहा था, चुर्ण, तो question में हमने यह एक चीद देखी थी, जो बारा first है, इसके अदर में एक चीद देख रही है, कि यहाँ पर क्या बोला गया था, कि C को जो share मिलेगा, profit था, वो 3 like से कम नहीं होना चाहिए, at least 3 like तो होना ही चाहिए, बड़, यहाँ पर हम जो working देख रहे हैं, और उसमें share of profit मिला है, तो C को कितनी amount मिल रही है, 2 like 80,000 मिल रही है, है ना, कित, sorry, कितनी मिल रही है, 2 like 80,000 मिल रही है, that means, अब जो remaining amount है, वो कौन देगा, A और B को देना पड़ेगा, बराबर किसको देनी होगी, A और B को देना होगा वो चीज, clear, चौद, समझ में आना चाहिए हैं, remaining amount है ना, कितनी बच बें, 20,000 रुटो बची, ठीक है, यह 20,000 कौन देंगे, जो बाकी के पार्टनर है, वो देंगे, देना ही पड़ेगा, क्योंकि आपने गैरंटी दी दी C को, कि तुझे इतना पैसा तो मिलेगा, then, उसके लिए, second point आजा, C was guaranteed a minimum sum of rupees 3 lakh, same question का ही होड़े बता आजा है, Hence, the deficiency of 20,000 will be born by a and b in the ratio of 3 is to 2, कौन बैर करेगा यह ची, दोनों पार्टनर, a और b, कौन से ratio में, 3 is to 2, जिसमें वो profit पाट रहे, उसी ratio में, distribute भी करेंगे, चौँ, कितना था, 20,000 था, ratio में distribute करना है, 3 is to 2 में, कर दो, a, 20,000 into, now, 3 is to 2 प्लस करेंगे, that means कितना हो गया, 5, इसलिए 5 आया है, 20,000 into 3, divide by 5, 12,000, that means a, अपने पास से कितना देगा, 12,000 निकांके किसको देगा, c को, है न, इसको देगा, c को, वही सेल, 20,000 into 2 by 5, 8,000, 8,000, b, 8,000 किसको देगी, c को, that means 12,000 प्लस 8,000, complete, 20,000, c को, मिल गए, वो भी दोनों पार्टनर ने अपने पास से दिये हैं, अना, अपने पास से दिये, that means, अब यहाँ पर एक चीज़ देखो, c को शेर तो मिल गए, इसके अंदर में, 20,000 को प्लस करो मार्ट, इसके 3 लेक्ट तो बन जाएंगे, बराबर, बड़, यहाँ पर एक चीज़ है, इन पार्टनर ने अपने पास से भी तो कुछ पैसा दिया है, तो अब इनका शेर इतना ही होगा, क्या, नई, अब इनका एक्ट्वल शेर कितना हो जाएगा, 12,000, A ने अपने पास से दे दिये, तो पहरे उसके शेर कितने थे, 8,40,000, जिसमें से 12,000 रुपे उसने C को दे दिये, कम होगा उसके पास पैसे, तो वो दिखाओ, ने शेर, A का शेर प्रॉफिट, भाई, 8,40,000 थे, उसमें से 12,000 रुपे उसने C को देने पड़े, तो अब एक्ट्वल प्रॉफिट, कितना शेर के पास, 8,28,000, clear, then, 5,60,000, क्या है, 5,60,000 था, B का, माइनस 8,000, 5,52,000 उनका शेर है, सेम, जब 2,80,000, 2,80,000 था है, उनके पास, शेर मिला था C को, जिसमें से 12,000 किस ने दिये, A ने, से B ने दिये है, 8,000, that means इनका तोटल कितना होगिया था, 3,00, कितना होगिया था, 3,00, रुपे, clear, अब यही सारी चीज़े क्या करनी है, आपको, clear बता यो भी देखे, यहाँ पर प्रिंट नहीं हुआ है, तो यहाँ प्रिंट कर देना, यह कितना होगिया था, टोटल, अब एस पर आपने जो वर्किंग करी है, ठीक है, यहाँ पर जो भी वर्किंग हुई है, अब इसी वर्किंग को हमारे फॉर्मेट में एंट्रे कर देंगे, clear, चलिए, तो, buy 20 capital account, अब आपको सर 20 capital account क्यो लिखा आपने है, यहाँ पर 180,000 की B is capital की working मुझे तो बिल्कुल समझ में नहीं आ रही, वो इसलिए, गैरेंटी किस ने दी थी, अब मुझे इतना बताओ, गैरेंटी किस ने दी थी, कि मैं पांच लाट तो फॉर्म को मिलेंगे ही मिलेंगे, किस ने दी दी जा दो, भी ने दी थी, बराबर, बड़ अंफॉर्चेटली इतना तो मिला ही नहीं, तो किस की responsibility है कि फॉर्म को उत्री अमाउंट कवर करें, पाइब पाइब लाग बोले दी लेगे, थ्री लाग ट्वेंटी थाउजन ही आया, तो बही बाकी कि अमाउंट कौन लाएगा, बी को ही लाना पड़ेगा, तो एस अब हो, capital फॉर्म में लेके आया, इसलिए 1,80,000 यहाँ पर introduce हुआ, इसलिए यहाँ पर आयेगा, करेक्ट, 3,20,000 था, प्लस करेंगे है, 1,80,000, 5,000, complete हो गए, next step पर यहाँ पर आजाओ, तो profit transfer to, बाकी सब में distribute करना था profit, है ना, distribute करना था, पहले A का share निकाल दिया, यह हमारा first step था, A का share निकाला था, B का share निकाला और, sorry, और फिर C का share निकाला था, लेकिन यहाँ पर जब देगा, क्या रहे है इसको तो at least 3 lakh रुपीज तो चाहिए ही, अब इसके देगा पर क्या करना होगा, partner को अपने पास से पैसे निकाले के, इसके 3 lakh को complete करना होगी, तो S में अपने ratio के सबसे निकाले पैसे, A कितना देगा C को, 12,000, तो इसके अंदर तो add होगा, यहाँ से minus, clear, let's say, B मैंने, B ने कितने पैसे दी अपने पास से, 8,000 रुपीज, इसके अंदर add, इनका होगा 3 lakh, इन सबका sum करो, यह रहा, clear, correct, चलो, then, अब क्या करों के next step के है हमारा, closing गई, next step किसका है, closing, closing कर गया, amount है होगा आपकी, 16 lakh 80,000, same as 16 lakh 80,000, clear, working पे ध्यान दो, बाखी सारे चीज, easy ही है, clear, working पे आपको सेम इसी तरीके से करने होगी, कोई भी step में, सबसे पहरे जिसा आपने profit के निकाल लिया, next step आपका यही होगा, कि आप profit के, जो partner से, उनके share distribute कर दो, share distribute करने के पाद आप आपी से एक बार question में ध्यान दे रहा, कि क्या यहां पर कोई एक ऐसा partner है, जिसे guarantee दी गई कि at least आपको इतनी amount मिलनी चीज, सबसे पहले वह दे, उसके बार आगे को step करना, इसलिए पहले working करना, then हमाहाँ प्रोस की सारी effect दे रहा, बराबर, चल्ट, चल्ट, चल्ट भी next question पर, चल्ट, यह आगा हमारा, next question है, tank, just a second, इस तरी किसी format यह रखता हूं, ताकि कि आपको easy और इच्छे से, यान हो सब्सक्राइए, समझ लिए आजाए, प्राब, यूँके ता sufficient हाला है, तो time नहीं है कि एक एक चीज, मैं deeply blackboard पर करा पहूँ, अदरवाइस एक इन एक ही sum होगा, तो हम लोग कुछ इसी तरी किसे देख लेंगे, ठीक है, चल्ट, यह working करा गया, बराबर, आपको question ही है, आपको format यहाँ पर decide कर दिया, और यहाँ पर आपका क्या गया, यह, ठीक है, working भी, working भी, पूरी explain करूंगा, एक चीज याद रखना, यहाँ पर आप इस sum के लिख सकते हो, very important, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या गतना है, very important का sign देदो, IMP बोलते ही जिसे, important, ठीक है, one of the most important sound में से यह वाल रहते है, जिसके दराब क्या दोनों चीज mix-up हो जाएगे, ठीक है, अभी तक का आपने जीतना पड़ा, वो सारे चीज एक collaborate करके, इसके अंदर आल रहते हैं, क्या बताएगे, illustration number 10, guaranteed by the firm as well as by partner, दो चीज हुए है यहाँ पर एक साथ, guarantee, इसको firm को भी guarantee मिली है, 37 हाँ, partner को भी guarantee मिली हुए, तो that means आपकी जो working होगी, वो भी आपको दो तरीके से करनी है, firm की guarantee है, at least firm को जितना मिलना चाहिए, उत्रा देना होगा, same partner को भी guarantee दी हुए, that means जितना partner के लिए reset किया गया था, at least sufficient amount भी आनी चाहिए, बराबर तो यहाँ पर लक्षे से, ध्यान देना, तभी आपाएगा, चोर, start करो भी, then, pqrs, यह name है partners के, लिखना हो तो कभी इस तरीके से लिख लिए करो, जैसे यह दिया हुए, आपको ratio दिया देना, फिर इस तरी से लिखा करो, pqrs, as, same उनी के side to nature ratio लिख जा करो, 4, 3, 2 and 1, बराबर, तो यह क्या आपको easy पता चल जाए, partners and their ratio, बराबर, तो हर एक partner के कितना ratio है लोगो, यह यहाँ पर अपलिक सकता हो, एक total, total कितना हो जाएगा, इस तरीके से format बना दिया हो, यह अगर सही लगे तो, ज्यादा दर पर, मैं तो इस तरीके से बना दो, partners and ratio, इस तर के से लिख दो, ताकि कि आपको confusion ना हो, suppose करीफर ऐसा होती नहीं, R का चीए, तो by mistake क्या होता है, 4, 3, 2, 1, तो उस वग मैं भी गलती से अगर 2 की जगा 3 ले लिया, 2 की जगा 1 ले लिया, 2 ले लिया, 2 ले लिया, फिर तो right ही है, बराबर तो यह प्रोड़ा easy way में आपको पढ़ जाया गया, बराबर चलिए, यहां पर मैं सिंग बता सकता हूं, आपका तरीका, आपका खुद का होना चीए, ठीक है, मैंने मेरा तरीका बता है, कि किस तरीके से आप कर सकते हों, चलो, next area है, उन्हें capital के बता है, 1st April 2012 को भही क्या लेकिया आए थे सब लोग, capital लेकिया है, very good, कितना capital है, there go, starting में अगर capital कुछ इस तरीके से दिया गया है, that means, यह कुमसा sequence follow कर रहे, जिस आपसे यहाँ पर दिया है, same गो ही sequence 0, follow कर रहे, that means, 3 like किस का है, P, Q, R and S, ठीक है, यह इन्हें का capital है, क्योंकि उता नहीं से यहाँ दिया नहीं है, तो यह किस का हो, S पर जो sequence दिया आए पार्टनर का, ओ यह होगा, आगे से चलो होता है, then, S share of profit excluding, यहाँ पर देख एक चीद देना, profit excluding बताना है, क्या है, ब्राबर, excluding interest on capital has been guaranteed by the firm with not less than 2,50,000, यहाँ पर फर्म ने S को क्या guarantee दिये, कि तुझे at least कितना 2,50,000 तो मिलेगा ही, इससे कम नहीं होगा, साथ साथ, R share of profit including, यहाँ पर एक और चीद देना, अभी यहाँ पर जो S का share, sorry, it's R का share है, उसके अंदर including को लाँ हुआ है, interest on capital and salary guaranteed by P, guarantee किस दे दिये बैए, पी नाँ को एक partner है, उसने guarantee दिये, किस दो R को, कि भाई तुझे 2,60,000 से कम तो नहीं मिलेगा, समझे रहो, इंशर अगर किसी ने guarantee दिये न, और अगर उस चीद नहीं हो पाई, तो किस की responsibility होई कि उस चीद को पूरा करे, यहाँ पर तो R का बलेगा, बैए, पी, तुने मुझे guarantee दिये दे, नहीं और अगर तुझे लाके दे, responsibility किस की होगी, इस person की, अगर S की में बात करो, उसे guarantee किसने दिये दी, फर्म नहीं, बना बत, फर्म का जब नाम आ रहा है, that means, जितने partner है, ठीक है, टोटल कितने partner है, 1, 2, 3, 4, कितने partner होगा है, guarantee firm ने जिये, that means, अब S को छोड़ो, बाकी के जो 3 है, इन लोग ने guarantee दियोगी, है न, S जब आया होगा, तब यह 3 जन थे, तब ही तो firm का नाम लिया, कि firm ने guarantee दिये, S अपने ही आपका खुदका भी शेयर रखेगा, इसा थोड़ी होगा, बाकी बच्चे कौन, यह 3 जन, टीक है, the profit for the year ended 31st March 2014, प्रिंटेट की दे दिया क्या है, कि कौन सिदेट को, end हुआ था यह, बराबर, then, 1st April, यहां पर कुछ प्रिंटिम इस दे की 3 कर तो, है न, यह दे का 2 साल के इतला हो profit दिलता है, वह वह, 9.00€, before interest in capital, क्या रतायगा, before, that means capital interest निकाला नहीं किया, इस में से, तीक है, सिर्फ, 9.00€ औपीज ही ए, अभी तक capital interest जो हता है, वो deduct, नहीं किया है, दोता है, अनुद है, वह बाँ, सब भी हाल में profit आया ही है, उस profit में से कोई भी बीची, immediate distribute ने करी है, ना किसी का प्रफित है जिसमें से इंट्रेस्टन केपिटल कितना लिका रहे हैं और यहां पर और नाम का हमारा पार्टनर ठीक है उसे पर मंद यह लोग क्या करते हैं क्या करते हैं उसकी सेलरी भी दी जा रही है क्लियर दें प्रिपेर दे प्रॉफित एंट्रोफित एंट्रोप्रियेशन अकाउंट और यह एंटर्टी फॉर्स्ट मार्श तू थाउजन ओटीन प्रिपेर करनी होगी क्लियर चलिए अब इसी बेस पे हम हमारा फॉर्मेट बनाएंगे साथ सब्सक्राइब कैसी वर्गिम होगी वह भी हम देख लेते हैं प्राइब क्लिक करूं अब सिरीज के आते हड़ी जाएगा जितने में पॉइंट्स से सारे हैं प्राइब तो इसकी कुछ पहले फॉर्मेट देख लो कि फॉर्मेट किस तरीके से बना है वह पहले एक चीज़ देख लो अब देख लिए हमारा फॉर्मेट ठीक है कुछ कीस तरीके से जाओ करो कि में प्रॉफित लॉपित करेंगे के तो कि फ्रॉफित दिया है अरुपित 잘 के इनल दो फॉर्मेट करेंगे तो की प्रॉीत देख मैमना लिकरपित अपीश में सबसे पहले बुक्स कु हमाने एंट टॉर्मेट नेक तुम अटम हैं ब्इसक्रे बेजिक चीज़ होगी, then, next step लगा था, interest on capital फाइंग करना है आपको, कितना, interest on capital, ठीक है, कितना, वो भी 10% मिलेगा, कितना 10% मिलेगा, तो वो किसका होगा, जो भी इंका capital है, उन सभी का 10% आपको निकालना है, जो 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 चीज़ कोश्चन में, जिस तरिके से दी गई है, हम पहले वैसी ही, solve करेंगे, फर्स्ट, two interest on capital फिया है, यह सभी के capital है, PQRS, 3 lakh, 2 lakh, 50,000, 1 lakh, 50,000, and 1 lakh, इन सभी का क्या करोगी, आप 10% निकालना है, अपनी कैसी में फटा-फट निकालना है, जल्दी से, 3 lakh, 10%, 30,000, या आपको जब भी 10% यसी बाता है ना, पीछे का एक 0 आड़ जाता है, और कुछ नहीं, ठीके, इसका 10,000, 15,000, 25,000, and 30,000, यह सभी का टोटल करेंगे, ठीके, यह सभी का टोटल करेंगे, कितना है अंसर, 80,000, that means, 80,000 या पी क्या दिखा रहा है, कि जितने भी पार्टनर है, उनको as a interest on capital उनको दिया गया, कितना 80,000 रुपीज, मरा बिजनस तो यह चीज, पार्टनर को देंगे, कितना 80,000 रुपीज, अभी तक इतनी चीज ध्यान रखना, आगे की बात, आगे बता हम बात, next क्या है, salary to R, R नाम का जो पार्टनर उसे salary दी जा रही है, कितनी, per month salary है, वो भी कितनी, 10,000, ठीक है, 10,000 का है, salary दे रहे हैं वो, एक महीने की 10,000, तो एक सार में कितने महीने होते हैं, 12, that means, total salary कितनी मिल जाएक इसको, 1,20,000, 2, R salary, कुछ इस तरीक से ही आपको की बताएगे, 10,000 into 12 करके ही, 1,20,000, clear, बराबर, देखो, next step, दूसरा कुछ दिया है, वो एक additional, नहीं, हो गया है, ना commission का point दे ना कोई सा भी नहीं, that means, आपका next step किस सीच पर होगा, कि भाई आप जो remaining profit है, वो partners को distribute कर दो, ठीक है, interest भी निकाल दी है, किस तरीके से आप distribute करोगे, वो देख लें, आओ जाते, अब यहां पर ध्यान देना, बहुत जरूरी चीज़ है, हम हमाना profit कीतना था, 9 लाग रुपे, ठीक है, उस 9 लाग में से, जब भी आपना, जब जब बिजनस में profit होता है न, तभी वो interest on capital दे पाएगा, loss में interest कैसे देगा capital का, बराबर वो नहीं होगा, लेकिन profit हुआ है, इसलिए भेच चलो, सबको 10% capital मिल जाएगा, interest on capital, जब बड़ी बड़ी कंप्रियम होता है, कुछ benefit हुआ, तो वो bonus निक्लेर करोगे, सेम ऐसे है, नाइन लाइक रुपिस का profit हुआ था, क्या था ये profit था, बराबर इसमें से ऐसा 80,000 रुपिस आप दोगे, कितना, 80,000, बराबर, 80,000 रुपिस आपने क्या दिया, interest on capital, सभी partner का मिला के, एक total हुआ, साथी सार, आप यहाँ, salary भी दे दी, किसको, आट नाम के पर्फल को, salary भी जारी थी, तो वो पैसा भी तो में इसी में से deduct करो, profit में से ही, बराबर, उसको भी profit में से ही deduct करोंगा मैं, तो that means, remaining profit कितना बज़ गया आप मिल पास, जो remaining profit है, वो कितना हो गया, 7,00, ठीक है, remaining profit कितना है अब, 7,00, रुपिस, that means, अब जो partner को उनका profit sharing मिलेगा, वो कितनी amount में से मिलेगा, 7,00, रुपिस में से, अब मुझे, मेरे जितने पार्टर है, कितने हैं, चार, इन चारों को as per their profit and loss ratio के हिसाब से distribute करना है, कितने पे, 7,00, पे, बराबर, जिस समझ नहीं, profit अब कितने में से पार्टर को share, कौन सी amount पर से मिलेगा, 7,00, रुपिस पे से ही मिलेगा, बराबर, यही चीज़ की डर आजा, वर्किंग दी हुई आपको, तेको, to share of profit, 9,00, 80,000 minus किए, interest from capital के, फिर minus किए, 1,00, 20,000, remaining कितना हुआ, 7,00, बराबर, समझ नहीं, आरे सब को, चलो, next कर जागे, अब यहां पर आपके next step क्या होगा, कितने partner है, 1, 2, 3, 4, बराबर, सबसे बहले एक काम करो, जिस तरिके से बतारा हम, पहले कि आपको पता है, लिखने को बोला था मैंने, 4, 3, 2, 1, इसी ratio में पहले तो बाट को, जितने भी है, इन सब को पहले, distribute करते चले हो, बराबर, जैसे first, यह P बलत दिया है, 4 बैट है, कितना, 7,000, कितना आ गया, 2,000, 80,000, ठीक है, यह P का profit sharing है, किस में से, 7,000, रुपिस में स इसे, तोड़ी जगा छोड़े है, इस तरुकी से करो ग्यों तो बहुत ही, जयादा easy बनेगा, लाबर, बहुत जयादे easy होगा, फुड़ी जगा छोड़, अपने फिर स्पेस छोड़ दी, सीम कुछ इस तरहीं से करना आपको, जैसे अपने P का लिकाल यह पर share, कितना आ ग सब्सक्राइब कि इतना ही आएगा टू लैक टैन्थाॉज़न बराबर से थोड़ी स्पेस छोड़ो दो दो आरका निकालो और स्पेस चोड़ो एसका निकालो बीच में तक्रीबल तीन से चार लैन या जाद पांच लैन इतना स्पेस सब में आएगा ठीक है पांच पांच लैन ते गैप छोड़ो जिस तरह किसे बतारो वैसा करो तभी यह चीज़ समझना है कि अधर वैसा आप दूक में देखके डार्वेक करोगे तो नहीं आएगा ठ एज़ाम पॉइंट भी सीखना है ठीक है सबके बीच में आप एक पर्टिक्लर गैप रखो सिर्फ अभी क्या रिकालना है सेवन लैक रूपीज जो थे रिमेनिंग प्रॉफिट जो था रिमेनिंग प्रॉफिट सेवन लैक उसका अभी आपको क्या करना है सिर्फ शेर निक कर रहे है बराबर बस सिर्फ अभी यहां पर इस ही पर डिस्ट्रिब्यूट कर दो बस और कुछ नहीं करना है जरू नेक्स्ट पर जगह चोड़ो तो क्यू का निकालो यहां सभी को अपी जो अमांट आईगी वो इनर कॉलम में लिखने कहां पे इनर कॉलम होता है यह कॉल अगें कितना दा टू रेंग यहां सेकेंड रिट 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 रहुट्रिब्यू नेक्स्ट आजां जानो एस पेंग मैं आपको पहले को रहा सब के अंदर पांच 5 5 5 9 छोड़ दो अराब से क्योंकि मांगा आपसे और यहीं पुछ एकां का पूलिट है यहीं पुछ जोड यह रहा, इसका निकाल दो, S का कितना था, 1 रेशियो था, कितना था, 1 रेशियो था, इसी रही हम आपको बोला गया था, कि कुछ इस तरीके से ही बना लो, यह याद रहा लगा, किसका कितना रेशियो था, ठीक है, निकाल दिया, आपने 70,000 आ गया, clear, that means यहाँ पर आपका ए यह चीज आपके complete होगे, आप आजाओ, सिर्फ हमें जो point दिये करते हैं, जो main points दे, that means हमाना चीज यह sentence है न, अब पूरा जो game है, वो इसी sentence में चलेगा, कितना पूरा इसी के लिए, सिर्फ है जो fair enough है, अब इसी के लिए रिगार्दें काम को working कर भी होगे, क्योंकिए amount च इसी पहले बोले गई है, step by step पहले चलते जाओ, first, as share of profit excluding interest on capital has been guaranteed by the firm to be not less than 250,000, बराबर, that means, 2,50,000 से कम तो उसे नहीं मिलेंगी, किस ने बोला था, firm ने बोला था, excluding, that means, इसके अजरा interest on capital include नहीं है, कि हाँ, उसको मिला के बेर तरब इतने तो होई रहे है न, उसको अलग जो उसे interest on capital, s को कितना मिला था, interest on capital, यह जो है, कि सामां को side कर रखू भाई, 10,000 तो मेरे अलग है, मुझे उसके अलावा, 2,50,000 चाहिए, मिलने थे, interest on capital को आप side कर रखो, इसलिए वहाँ पर special word दिया गया है, excluding, excluding means, इसको मत गिनो, interest on capital भले तुमने में को लाख रुपे मुझे उससे को यह लिना दे रहा नहीं है, फर्म ने मुझे बोला था कि तुझे अलग से profit, 2,50,000 का मिले रहा, मुझे से उससे लिना देना है, बराबर excluding का word, ध्यान दर्गो, excluding wallet means, interest on capital के बले ही amount, अगर 3,00,000 रुपे भी होती, तो भी यहाँ पर वो नहीं गिना था, क्य क्यों, क्योंकि यहाँ पर उसे profit चाहिए, excluding बोला है उसने, क्या बोला है, excluding net interest on capital के कितने भी amount होगी, वो side पे, मुझे मेरे 0,500,000 रुपे तो अलग चाहिए, बराबर आप तब उसमें 10,000 प्लस नद कर देना, कि यह भी तो तेरे 0,500,000 रुपे, वो अलग है, excluding पहले उसने शरत रखी थी, कि अलग से होगा, excluding means अलग से, बराबर इंदी language में जिससा बोला चाहिए, चौब, तो आप इसी करी regarding क्या होगी हमारी, working कर ले थे, clear, चौब, working कुछ इस तरीके से, calculation of the firm's deficiency, ठीके, क्या को लगा है, firm की deficiency बताईए, share of profit, excluding on capital has been guaranteed by firm, पहले बताओ कि firm ने कित firm ने guarantee की इतनी दी थी, कि यहां पर तुझे इतने पैसे मेरेंगे, firm ने 250,000 की guarantee दी थी, बराबर, जिसमें से, अभी तर, firm ने उसे कितने पैसे दे चुकी है, कितने दी है, हमारा देखो, यहां का आप अलो पर जाएगा, कितने पैसे दे चुके हो, इसके अंदर, ठीक है, क 7 lakh का total remaining profit था, उसमें से अभी तक ने कितना दे चुके है, firm वाल उसे, 70,000 दे चुके है, वादा कितने का किया था, कि भाई, कि कि 2 lakh 50,000 हम देंगे, जिसमें से 70,000 दे चुके, that means, बचे, अभी कितनी amount बच गई है, जो अभी कि उसे, हमें देनी होगी, ठीक है, 70,000 दे दिए that means remaining amount कितनी है, remaining amount कितनी है, 1 lakh 80,000 और S नाम में जो है, हमारा person है, उसे क्या बोला गया था, उसे firm ने बोला था, कि भाई, बाकी की जो amount रोगी को हम दुझे दे दे, guarantee नी थी, that means वो लो, तो S के अलावा, और कौन-कौन लोग है, S के अलावा, बाकी और कौन-कौन लोग है, ठीक है, कौन-कौन है, S को चला हो गया, that means P है, Q है, और कौन सा हो गया, R, बराबर, ये तीन जन है, वो मैं और कोई चौनथा दिख रहे हैं, आप दो रोगे S, बैए S कोई तो पैसा देना है, जिसको पैसा देना है, उसी के पास से पैसा निकाल के उसी person को दो गया, come on, ऐ पैसा तो नहीं हो सुरता, बाकी के लोग क्या करेंगे, S को पैसा देंगे, कितनी अमांट देंगे, अब कोशन बहा पर है, कि अमांट कितनी दी जाएगी, कितने का डिफ्रेंस आ रहा है, 180 का डिफ्रेंस, that means, 180 रुपीज, जो बाकी के पार्टनर है, कितने है, जो बाकी के शेयर में से 180 रुपीज मिलाके, S नाम के पर्टन को दे देंगे, क्लियर, अब मेल बाक कौन सी है, कि याद, 180 रुपीज लेना है, पार्टनर तीन है, तो कौन से रेशियो में देंगे, यह कौन से रेशियो में देंगे, इनका जो रेशियो आपको यहां दे दिया गया, र आप जो यह ठीन पॉरनेर हैं अब जो यह ठीन पॉरन और मों किसको क principia via S को पैसा देना है ना शेल्ब ये होगिं इसी डी ओ मिलागाइ आइस फो पैसा दे गगाइन किस तरीके से चलहिए यह वह भी देख लेते हैं लोगे आपर अपर अब नेक्स्ट इतरा समझ में आया कि 1,80 किस तरीके से आया है आपर बराबर कैसे आएगा यह समझ में आपर अब नेक्स स्टेब आज़ा कौनसी कौनसी 1,80 तो देना ही है बराबर अब यही पैसे कैसे डिस्ट्रीटकर करेंगे कैसे एशकर एशकर टेयर रेश्यो ठीक है क्या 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 छींगे ऑस सब चीज डिवाइड तरब नेए छोल यहां पर आपको इसका एक स्टेब नहीं है हम लोग उसका स्टेब कर लेंगे है ना कितना है 1,18 जल्दी जबने सब कैल से निकाल हुआ ठीक है और रिस्टी त्रिस्टी दिया हुआ है में नेक्स एक पेज ले ले तम यहां में क्लियर तो है ना क्या है P Q R और S यह तीन जल्दे हैं मैले रेश्यों के हैं 4,3,2,1 बराबन लेकिन यहां पर तो S को ही पैसा देना है तो कौन से लोग देंगे यह तीन पार्टनर है अब इन्हें क्या करना होगा मिलांके S को पैसा देना है कितना पैसा देना है 1,80,000 की अमांट जो है यह दोनों को मिला के देनी होगी ठीक है तो P का पहले देख लो कितना आएगा 1,80000 इन्टू 4 ना डिवाइड में कितना लोगा इतना बदा उसे डिवाइड में कितना आएगा जल्दी डिवाइड में कितना आएगा बहुत चलो 10 बोल रेपी 10 होगा नहीं क्यूंके S थोड़ी है एसको 2 पैसा मिलने वाला है कितने लोग अपने पास से डिवाइड करेंगे वही तीन जन तो इन तीन का टोटल करो कितना हो रहा है नाइज यहां पर क्या जाएगा नाइज थीके यहां पर क्या जाएगा नाइज आज आएगा बराबर तब यहां पर इसका कैसलेशन कर दो कितना आएगा कैसलेशन केरेंगे 20,000 यह कितना आगिया 80,000 मीन स्1 π कितना आ गया 80,000 मीन्स पहएगा 60,000 आज आ जाएगा आर लिए कितना है 180 इंटू 2 by 9 20 यह कितना हुए आप 40,000 केल्सी में कर लो ठीक है मैं तद आरेक करो केल्सी में कर सकते हो ठीक है यहां पर आपको अपकी अमाउंट मिल लिए क्लियर कि कौन अपनी तरब से कितना पैसा देने वाला है किसको अपने पास से कितना देगा पी देगा 80,000 क्यों देगा 60,000 कितना देगा 40,000 रुपीज देगा किसको एस को बराबर अब यह आपको बराबर पाएगया होगा कि यह सारी चीजे जब एस को मिलेगी तो उसके इंदर क्या बचारेगा पयसे पैसे चाहले है उसको पैसे उसको यह लोगव के पास से पैसे जा रही है इंको रहे होगा कि इनको इनका उसके पैसे अनलग के पर्टिकलर अकांट उसमें से क्या क्रूंदा यह जो अमाउंट है यह जो अमाउंट है इसे का करूंगा लेस ठीक है लेस कर दूंगा इड़क्त करने पड़ेगी चलो वरकिंग इपने लिख लेना ठीक है तो पास करके लिख लेकरो यही सारी चीज थी आज अब लिख में सब के अंतर पहले तो जैसे फॉस्ट तूले अब लिखो अब लिखो अब लिखो अब लिखना है जब तक या लगो कि सारी चीजे कम्पलीट नहीं तब तक आप कोई भी चीज का टोटल नहीं करेंगे सिर्फ एफेट देगी है चलो पी यह राद पी वाला दिया हुआ है जिसमें कितने ले लेस्ट जैफिशेंसी करना वर्किंग नोट हमने पी जो बनाया है उसे वर्किंग नोट वन या टू करके नाम दे दो वह लेक्ट एटी ताउजन में से पॉर बाए नाइन अभी हम डिस्टिट के लिखना है टोटल किसी का मत करना क्यूं का गया क्यूं के पास से भी कुछ सर्टेन अमांट डिड़क् आग के पास से कितनी तरह था 40,000 रुपीज बराबर तो 40,000 रुपीज यहां पर आएंगे गेरे 40,000 डैड यही सारी चीज़े किसको मिल रही है एस को तो उसके अंदर क्या होगा एड बराबर उसके अंदर क्या हो जाएगा एड यहां पर देंगो एस के अंदर deficiency required बराबर रिकबर हो रही है यह लोग तो ट्रांसफर कर रहे है अब यहां पर उन्हें PQR that means यह सारी चीज़े इन सब का टोटल करके रिख दिया है 180 आपनों चाहों तो अलग से जी लिख सकते हूं अलग से कुछ इस तरी किसा रहा है यह यह जैसे पी का अलग से पता सकते हैं कि पी बही 80,000 दे रहा है क्यूं का बता सकते थे कि वह यह 60,000 दे रहा है आपने इसा जो लिख दी है अब इसे ब्रैकेट में भी लिखा सकते थे कि 80,000 प्लस 60 प्लस 40,000 अब ही भी किसी चीज़ का टोटल नहीं करना सारी इफेक्ट भी दे रहे है यहां तक आपने हर एक चीज़ की आए देदी, एफेक्ट देदी कि किसी किस तरी किसे एफेक्ट आए की, that's it, next step के आजाओ, अब यहां आप आपने next step क्या होगा, देलो, और कुछ बागी question में, बिल्कुल, आर के बार में जो यह slime है, यह बागी है, इतना sentence तो complete हुआ, next क आपकम जब share देंगे, उसके अंदर, उसका जो interest और capital है, और साथ की साथ उसकी salary है, उसको भी include कर लो, बराबाब उसको भी include करके, वह उसको पास two like sixty thousand होने चाहिए, include कर लो, बुलाया ना उसने, क्या है salary जितनी मिलेगी, और मेरा जो interest होगा, उसको भी आप गिन लेना, औ और जितना मेरा share बनता है, उन दोनों को mix करके देखना, क्या मुझे 2.60,000 होपे मिल रहे क्या, बस यह चीज़ उसको बताएगे आपको, clear, तो उसमें ध्यान देरो, बराबाबर, और यह चीज की guarantee किसने दी ती, सिर्फ उस परसल के नाम देखना, यहाँ पर, आरको guarantee किसने दी दी, P नाम का जो हमारा partner ने, उसने specify किया रहे कि भई, तुझे 2.60,000 at least इतने तुम मिलेंगे ही, यह मेरी guarantee है, बराबर, जो guarantee दे रहा है, तो वही guarantee pair भी करेगा, बराबर, तो R को उतना profit मिलना चाहिए था, इसकी आज अग वरकिंग देख लो, कैसी होगी, working number second, ठीक है यह working number second, उसी की है, calculation of deficiency recovered by R from P, अब यहाँ पर आप total को करना पड़ेगा आपको, कि R को share कितना मिला, R को salary कितनी दी, R को interest कितना मिला, क्या उसका पैसा 2.60 तक हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है, तो कही न कही शायद P को अपने पास से और कुछ पैसा R को देना पड़े, बर करना, calculation R from P, R का share कितना था, सबसे पहले, R का हमने share कितना निखाला था, 1.40,000, सबसे स्टार्टिंग में निखाले सबके share, बराबर पहले share देख लो, बाद में, हमने पर उसका share था, फिर R share इनी form deficiency, deficiency वाला एक कौन सा है, S नाम का जो person था, उसे 1.80 रूपीज में से कुछ सबको देना था, यह वो, तो R के पास से कितना पैसे चला गया था, 40,000 चला गया, that means, अब R के पास कितना बचा, एक लाग रूपे बचा, profit कितना बचा है, सिर्फ एक लाग रूपे, यहां पर उसके include करने क्या प्रादा, add करो, कि हमने तुझे interest दिया, कितना, 15,000 रूपे capital interest है, तुझे salary भी हमने दिया, 1,20,000, कितना है, 1,20,000, मीच इसको include करने बोला था, बोले हाँ, मैंने बिल्कुल बोला था, तो include करो, इन दोनों को plus करो, amount कितने, 1,35, बराबर, कि मैं 1,35, दे चुके, total करो तो कितना हो रहा है, 2,35,000 हो रहा है, R बोलेगा कि सर आपने वा आपने तो मुझे भी तक 2,35,000 दिया है, that means अभी भी आपने 25,000 रुपीज मुझे तो नहीं दिये, बराबर, जो ज्यादा होगा, ये ज्यादा है, ये ज्यादा है, सिदी सी बात है, whichever is higher का concept है हमारा, तो 2,60,000 है भई, मुझे तो इतना चाहिए, आपने दिया कितना, 2,35, 25,000, कितनी अमोंट बच रही है, 2,60 मैसे, 2,35 माइनस करो, कितना बचा, 25,000, बराबर, कितना बचा, 25,000, गैरेंटी किसने जीती, आपको ये जने तो पुस्त पुस्त आएगा, आर को, भई, तुझे किसने बोला था, कि 2,60,000 मिलेंगे, तब आर के बताएगा, वो जो पी ह मुझे उसने गैरेंटी दी, कि तुझे 2,60,000 मिलेंगे, तो भई, बुलाओ पी को, भई, तुने गैरेंटी दी दी, जी, बिल्कुल गैरेंटी दी दी, तो गैरेंटी दी है, तो इसको पैसा पूरा दो, ये जिम्मेदारी किस की होगी, इसने गैरेंटी दी, पी ने गैरे आपको प्रॉमिस किया था यह आर को 25,000 दिये आर के पास उतने चीज एड हो गई उसको कितना किया उसका टू सिक्स्टी रुपीज मिल गई जल्दी बढ़ा मीरी की नहीं मिल गई क्या पर आपकी एफेक्ट किया ही सिर्फ 25,000 रुपीज किसके पास से पी के पास से गए आर के पास आरे इसके एफेक्ट देने होगी बराबर चोड़ यहां पर यह रहा डेफिशेंसी बॉन फ्रॉम यह बाए आर किसको ट्रांस्टर के जा रहा है आरो 25,000 देने पढ़े लुश्कों दिख रही आपके यह रहे है क्लियर यह दिया हुआ 25,000 रुपीज देने पढ़े साथी सार आर पो देख लो आर के पास यह 25,000 आ रहे है बराबर डेफिशेंसी रिकवर्ड फॉन पी स्टे इशा-कोई विएफेक्ट बची था पहले तो, नहीं, इंट्रेस्टन केपिटल का हो गया, सलेरी का पॉइंट हो गया, प्रॉसिटका हो गया, इंट्रेस्टन केपिटल एक्स्टूडिक, इंक्लूडिक, सलेरी गरेट्ड अच्प्लेटर सारी चीजह हो गई है, that means आपका आपको क्लोजिंग करना है क्लियर तो क्लोजिंग किस तरीके से करोगे मैं परने अकाणन आजाओ स्टार्ट करेंगे मिनियट प्रॉफिट का था प्ता है तू लिक ए ट्वाजी था पी लेस कितना किया विधूज़ी सथी कैसी निका पहूं उसके एंसी केंदर 2,80,000 minus 80,000 minus 25,000 यह S को दिया था, यह R को देना पड़ा, अब P के पास कितना profit of share बचा है, 1,75,000 किसका है, P का, वैसी बात करते हैं, Q का कितना था, 2,10,000, लेकिन Q को भी कुछ परसेंट S को देना पड़ा था, 60,000, less करके amount, outer column में, इसे inner column बोलते, इसे outer column, ठीक है, 1,50,000 में, next, R का जाते है, R को कितना share मिला था, 1,40,000 का, उसमें से less करें कितनी, 40,000, बराबर कितना less किया, 40,000 रुपीज, less कर दिया, और आपके जरबसार, यह 1,00, रुपीज कांसे आ गया, अरे 1,00 कैसी नहीं आया भाई, इसको इसे less कर दिया, और उसकी amount लिख दिया, 1,40,000 minus 40 कर दिया, 1,00, रुपीज दिया, यह एकर नहीं भी लिखते न, तो भी चलता, ठीक है, कोई जरबत नहीं बीच में लिख दिया, 1,40,000 less, उसमें add करेंगे 25, यहाँ पर add हो रहा न, इसलिए उन्होंने sufficient amount दे दिया है, इसलिए अ, भी करी करेंगे 25, रधात नहीं भी लिखते पिया, 1,40,000급, विखते न, क्यांपने बीच शर्चा है, क्या थे honoring कोई भीजश दिया है, उसकैंदाने भीच में भीच भीच में भीच में भीच मेंगे को हैं पनले चल्से प किस्या भीच में पूना इसकंदा पिम